लेकिन इतनी बड़ी तेजी के बाद बड़ी बात यह कि क्या इन बैंकों के वैल्यूएशन सस्ते हैं या अब प्रॉफिट बुक करने का वक्त है? जरा डिटेल्स समझ ली जाए, बताएं। नूपुर हमारे साथ है, नूपुर बताइए।
बिल्कुल सर, रैली काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। सिवाय SBI बैंक के सारे BANKS में देखेंगे तो 50 से 230 परसेंट की रैली पिछले छः महीने में इन स्टॉक्स में दिखी है। आ, अगर रीजंस देखें तो बहुत सबको पता है कि जो क्रेडिट फॉर्मेशन हुआ है, जो क्रेडिट साइकिल का जो फॉर्मुलेशन है अभी फिलहाल वो 15 साल बाद दिखा है। बैंकिंग सेक्टर के लिए सब बोल रहे हैं कि बहुत अच्छा टाइम है और तीन चार साल जो भी है वो काफ़ी स्ट्रांग रहने वाला है। उसके मेन रीजंस है जैसे कि जो स्ट्रांग क्रेडिट साइकिल है, जिस हिसाब से इंटरेस्ट रेट बढ़ रही है तो मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट होता है क्योंकि एडवांस और डिपॉजिट रेट में आपको एक स्प्रेड मिलता है और जो एनपीए है वो अभी लोवेस्ट लेवल पे है। सुबह हमने जम्मू एंड कश्मीर बैंक के मैनेजमेंट से भी बात की तो उन्होंने भी यही कहा था जो एनपीए है वो अभी काफ़ी ज़्यादा लो लेवल पे आ चुकी है। अब इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो मार्केट शेयर है वो इम्प्रूव हो रहा है। पिछले दो तीन साल में देखें तो पीएसयू बैंक का जो मार्केट शेयर है वो काफी ज्यादा इम्प्रूव हुआ है। अगर इंडस्ट्री एवरेज पे देखें तो क्रेडिट ऑफटेक करीबन 17 परसेंट से बढ़ा है, लेकिन पीएसयू बैंक का जो क्रेडिट ऑफटेक है वो करीबन 21 परसेंट से ऊपर है। तो अगर बैंकिंग इंडस्ट्री में ग्रोथ है तो वो सिर्फ प्राइवेट सेक्टर की तरफ से नहीं आई है, पब्लिक सेक्टर BANKS की तरफ की तरफ से भी बराबर की हिस्सेदारी दिखी है। जब क्रेडिट ऑफटेक की बात आती है तो बैलेंस शीट में स्ट्रॉन्ग इंप्रूवमेंट है। पीएसयू बैंक के ग्रॉस एनपीए देखे तो पिछले डेढ़ साल में गिरावट है, अभी 18 परसेंट के आसपास है और प्रोविजन कन्वर्जन कन्वर्जन जो रेशियो है वो 70 से 80 परसेंट के आसपास आ चुका है। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट ये कि SBI के जो वैल्यूएशन है वो कुछ BANKS उसे पीछे छोड़ रहे हैं। अगर तीन ऐसे बैंक है जिसके वैल्यूएशन SBI से ऊपर है और फिलहाल तीन ऐसे बैंक है जिनके वैल्यूएशन अभी भी वन टाइम बुक वैल्यू से कम है। तो फिलहाल अगर SBI की बात करें तो पिछले साल अगले साल के वैल्यूएशन 1.2 टाइम के और तीन जो बैंक जिनके एक से भी कम का वैल्यूएशन है वो है Canara bank, bank of India और Punjab national bank. Interestingly central bank, bank of Maharashtra, IDBI bank, Punjab and Sind bank और यूको बैंक के वैल्यूएशन SBI से फिलहाल ज्यादा है।
ओके, चलिए, तो ये पूरी डिटेल्स PSU BANKS की तरफ से फिलहाल तो दिख रहा है कि जिस तरह का प्रेशर है इनमें भी दबाव देखने को मिल रहा है, लेकिन कुछ स्पेसेस अभी भी ऐसे IOB, UCO bank, bank of India, जहां पर अभी भी ये अपने आप को हरे निशान में टिकाकर काम करने की कोशिश कर।